इस वीडियो में हम बात करेंगे job chances for fresher and experience candidate. Fresher के लिए कितना job चांसेस रहता है और Experience कैंडिडेट के लिए कितना चांसेस रहता है। हम इस वीडियो में दो पार्ट में बात करेंगे। Part one job for fresher candidate and part two job for experience holder. Safety field में बहुत ऐसे लोगों का मानना है कि Fresher कैंडिडेट को job बहुत ही मुश्किल से मिलता है। Fresher कैंडिडेट को कोई भी कंपनियां job देने के लिए तैयार नहीं होती हैं। ये बात सुन के Fresher कैंडिडेट जो जो लोग health and safety में अपना डिप्लोमा करना चाहते हैं या डिप्लोमा कर लिए हैं, वे लोग काफ़ी डीमोटिवेट हो जाते हैं। थोड़ा सा स्ट्रगल करने के बाद कोई job नहीं मिली तो वे लोग health and safety field को छोड़ के किसी दूसरे फील्ड में अपना करियर बनाने में लग जाते हैं। फ्रेंड्स, आपको डीमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है और न ही safety फील्ड को चेंज करने की ज़रूरत है। मेरा खुद का Experience है कि बहुत सारी ऐसी बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियां हैं जो मैक्सिमम Fresher कैंडिडेट को ही job देती हैं। सबसे पहले हम Fresher के बारे में बात करेंगे कि Fresher कैंडिडेट के लिए job चांसेस कितना होता है और कौन सी कंपनियां Fresher कैंडिडेट को job देती हैं और Fresher कैंडिडेट को job देने का रीज़न क्या होता है। ये पूरा टॉपिक हम इस वीडियो में कवर करेंगे। फ्रेंड्स, हमारे वीडियो को स्टार्टिंग से एंडिंग तक देखते रहिए, एक एक टॉपिक पे हम डिस्कस करेंगे। बहुत ऐसी कंपनियां हैं जो health and safety related basic work करने के लिए, जैसे कि डेली चेक लिस्ट हुआ, इंस्पेक्शन हुआ, observation, documentation work, permit to work, fire fighter, fire hydrant operator, इस तरह के तमाम काम करने के लिए Fresher कैंडिडेट को ही चुनती हैं, जो एक महीने की ट्रेनिंग करने के बाद कम सैलरी में ही ये सभी काम करना चालू कर देते हैं। यही कारण है कि बहुत सारी कंपनियां Fresher कैंडिडेट को ही job देती हैं। ये सभी बेसिक कवर करने के लिए कभी भी कोई कंपनियां Experience पर्सन को ज़्यादा सैलरी में job देने के लिए तैयार नहीं होती हैं।
अब हम सेकेंड पार्ट की बात करेंगे, Job scope for experience holder. अगर आपके पास Experience है safety फील्ड में तो आपको Job मिलने का चांसेस काफ़ी ज़्यादा होता है, क्योंकि किसी भी कंपनी में हाई लेवल safety वर्क करने के लिए, जैसे कि रिस्क असेसमेंट हुआ, safety ऑडिट हुआ, safety प्लानिंग हुआ, safety मीटिंग हुआ, incident controller, investigation, fire fighter, ऐसे बहुत सारे वर्क रहते हैं जिसको करने के लिए केवल Experience पर्सन का होना ज़रूरी रहता है। यही कारण है कि कंपनियाँ ज़्यादा सैलरी देकर Experience पर्सन को ही Job देती हैं। Friends, thank for watching my video. अगर आपके पास कुछ डाउट है या सजेशन है तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर आप कमेंट ज़रूर करें। साथ ही साथ हमारे वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। गाइस, हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए रेड कलर का सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हमारा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। Guys, health and safety related आपके पास कोई भी क्वेश्चन या सजेशन है तो comment section में जाकर कमेंट जरूर करें। साथ ही साथ लाइक बटन को दबाना ना भूलें। And thanks for watching my video.